तो आपको कैलकुलेट करना नहीं आता तो आप कैलकुलेशन में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करने वाले हो। हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं Saurabh Rawat P R K study point में सीनियर फैकल्टी हूँ। आज हम Percentage पढ़ने वाले हैं। Percentage का पहला पार्ट है जिसमें हम बेसिक लेवल के क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो दोस्तों, Percentage पढ़ने से पहले Percentage के बारे में थोड़ा जान लेते हैं कि Percentage होता है क्या है। देखो, Percentage का मतलब ही होता है किसी वैल्यू को पर हंड्रेड में कैलकुलेट करना, ठीक है। तो और ये भी आपको पता होना चाहिए कोई वैल्यू अपने आप में क्या हंड्रेड परसेंट होती है। तो देखो, जैसे एक्स परसेंट का मतलब होता है एक्स बाई हंड्रेड। ये एक्स बाई हंड्रेड आया कैसे? हमने Percentage का साइन हटा के एक्स के नीचे वन बाई हंड्रेड से इंटू कर दी। जैसे हंड्रेड परसेंट पे किया हुआ है, Percentage का साइन हटा के हमने हंड्रेड को हंड्रेड से डिवाइड कर दिया तो वैल्यू कितनी आई? वन आई। तो Percentage को हमने दो तीन टाइप्स में तोड़ा हुआ है, जिसमें पहला है Fraction, दूसरा खुद Percentage है, Percentage इन डेसिमल और एक डेसिमल है। तो जैसे वन बाई टू है तो वन बाई टू का मतलब Percentage में फिफ्टी परसेंट होता है, Percentage इन डेसिमल में इसका कोई वैल्यू नहीं होती और डेसिमल में इसकी वैल्यू होती है पॉइंट फाइव। तो इसका सीधा सा एग्जाम्पल है, अगर आप थाउजेंड को वन बाई टू से कैलकुलेट करेंगे या फिफ्टी परसेंट से कैलकुलेट करोगे या पॉइंट फाइव से कैलकुलेट करोगे तो तीनों का आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखा जैसे हमने वन बाई टू को कैलकुलेट किया, वन बाई थ्री को भी हमने कैलकुलेट किया है, इसकी Percentage में वैल्यू है thirty three whole one by three percent, percentage in decimal में इसकी वैल्यू है thirty three point three three percent और डेसिमल में इसकी वैल्यू है point three three. One by four का मतलब होता है twenty five percent, decimal percentage in decimal में इसकी कोई वैल्यू नहीं है और डेसिमल में इसकी वैल्यू होती है point two five. One by five का जो Percentage वैल्यू है वो ट्वेंटी परसेंट है और Percentage इन डेसिमल में इसकी कोई वैल्यू नहीं होती और डेसिमल में इसकी वैल्यू होती है पॉइंट टू। तो Percentage का एक एग्जांपल मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है फिफ्टी परसेंट ऑफ थाउजेंड। अगर मैं Percentage का साइन हटा के नीचे हंड्रेड करता हूँ तो वो वैल्यू बन जाती है one by two. One by two को मैं अगर और कैलकुलेट करता हूँ तो पॉइंट फाइव आ जाता है। तो इन सब का यानी फिफ्टी परसेंट ऑफ थाउजेंड या वन बाई टू ऑफ थाउजेंड या पॉइंट फाइव ऑफ थाउजेंड करूंगा मैं तो तीनों की वैल्यू एक ही आएगी, तीनों की वैल्यू सेम आती है। जैसे फिफ्टी परसेंट को किया हमने फिफ्टी बाई हंड्रेड, तो इसका मतलब होता है वन बाई टू। अब ऑफ का मतलब क्या होता है दोस्तों? ऑफ का मतलब होता है इंटू, और इधर मैंने किया थाउजेंड। अब इसको कैलकुलेट किया तो कितना आया? फाइव हंड्रेड। यानी इन तीनों वैल्यू का एक आंसर होगा। यहाँ पे कुछ और Fraction वैल्यू है जिनको हमने Percentage, डेसिमल और Percentage इन डेसिमल में कन्वर्ट किया है। तो वन बाई सिक्स है जिसका मतलब होता है sixteen whole two by three percent और Percentage इन डेसिमल में होता है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट और डेसिमल में होता है इसकी point one six. One by seven है, इसका मतलब होता है Percentage में fourteen whole two by seven percent, percentage decimal में होता है फोर्टीन पॉइंट टू एट परसेंट और डेसिमल में होता है point one four two eight. One by eight का जो Percentage होता है twelve whole one by two percent, percentage in decimal में होता है ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट और डेसिमल में होता है पॉइंट वन टू फाइव। अगली जो वैल्यू है Fraction वो है वन बाई टेन, इसका जो Percentage होता है वो टेन परसेंट होता है। इसकी Percentage इन डेसिमल में कोई वैल्यू नहीं होती और डेसिमल में होती है इसकी वैल्यू पॉइंट वन। अगली वैल्यू है हमारे पास इलेवन, वन बाई इलेवन, इसका Percentage में जो वैल्यू होती है वो होती है nine whole one by eleven percent, इसकी Percentage इन डेसिमल में होती है नाइन पॉइंट जीरो नाइन परसेंट और इसका जो डेसिमल में होता है वो होता है जी पॉइंट जीरो नाइन जीरो।
अगली वैल्यू हमारे पास है वन बाई ट्वेल्व, इसकी eight point three three percent होता है और डेसिमल में होता है पॉइंट जीरो एट थ्री। दोस्तों हमारे पास कुछ और वैल्यूज़ हैं जिनकी हमारे पास Fraction में वैल्यू दे रखी है और Percentage और Percentage इन डेसिमल और डेसिमल में निकाल के रखा हुआ है। तो जैसे वन बाई थर्टीन है, इसकी Percentage में वैल्यू होती है seven whole nine by thirteen percent और Percentage इन डेसिमल होता है सेवन पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट और डेसिमल में होता है पॉइंट जीरो सेवन सिक्स नाइन। तो आपको ये सारी वैल्यू पता होनी चाहिए और आपको इनको इंप्लीमेंट भी करना है अपने क्वेश्चन में, तभी जाके आपको फ़ायदा मिलेगा। अच्छा, इन वैल्यूज़ में जो इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ हैं वो परसेंट Fraction है, Percentage और Percentage इन डेसिमल में। अगर आप डेसिमल को ना भी देखें तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आप इन तीनों को अच्छे से कर लेते हो तो बहुत अच्छा आप स्कोर कर सकते हो कैलकुलेशन में। तो जैसे हमारे पास ये सारी वैल्यूज़ है, आप इनको एक बार देख लेना स्क्रीन शॉट लेके और इनको रीड कर लेना। अब जैसे यहाँ पे बहुत सारी वैल्यूज़ है, इनका हम डबल, ट्रिपल और फोर टाइम भी निकाल सकते हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल लूँ, वन अपॉन फोर्टीन है, वन अपॉन फोर्टीन की अगर Fraction वैल्यू Percentage में वैल्यू देखी जाए तो seven whole one by seven percent आ जाए। अगर उसको टू बाई फोर्टीन कर दे तो आप इधर दो से इंटू कर दें, इधर भी दो से इंटू कर दे तो ये कितना हो जाएगा, टू बाई फोर्टीन हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा फोर्टीन होल टू बाई सेवन। अगर मैं इसको तीन से इंटू कर दूँ तो कितना हो जाएगा थ्री बाई फोर्टीन और ये कितना हो जाएगा twenty one whole three by seven. अगर मैं इसको फोर से इंटू कर दूँ तो फोर बाई फोर्टीन हो जाएगा और इधर भी इंटू करूँगा तो कितना आ जाएगा twenty eight four by seven percent. तो ऐसे हम इन वैल्यू का one time, two times, three times, four times, जितने टाइम्स तक आप निकालना चाहें निकाल सकते हैं। बस आपको इनके बेस को ध्यान रखना है। अगर एक एग्जांपल के साथ अगर आप क्वेश्चन को देखना चाहें तो क्वेश्चन कैसे आते हैं हमारे पास Percentage में। तो जैसे एक एग्जांपल है हमारे पास 14.28% ऑफ 7000, तो फोर्टीन एट टू टू पॉइंट एट का मतलब होता है दोस्तों टू बाई फोर्टीन यानी वन बाई सेवन, और वन बाई सेवन का सेवन थाउजेंड अगर आप निकालोगे तो कितना आ जाएगा आपका थाउजेंड आ जाएगा। तो अगर आपकी इनकी Fraction वैल्यू या परसेंट इनको आपको कैलकुलेट करना नहीं आता तो आप कैलकुलेशन में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करने वाले हो, ठीक है। तो कैलकुलेशन में टाइम बचाने के लिए आपको ये सारी वैल्यू कैलकुलेट करनी आनी चाहिए। एक आध एग्जाम्पल और देखते हैं, जैसे हम एक Fraction से दूसरा Fraction कैसे निकालें। जैसे पहला एग्जाम्पल है हमारे पास वन बाई फोर, वन by four का मतलब होता है ट्वेंटी फाइव परसेंट। अगर इसको थ्री टाइम्स करते हैं तो इधर भी तीन की इंटू किया मैंने और इधर भी तीन की इंटू किया है ना, तो थ्री की इंटू करके मुझे कितना है सेवेंटी फाइव परसेंट मिला। जैसे वन बाई सिक्स है, इसकी Percentage में जो वैल्यू होती है sixteen whole two by three percent होता है। अगर मैं इस वन बाई सिक्स को फाइव से इंटू कर दूँ तो इधर भी मुझे फाइव से इंटू करना पड़ेगा, तो मेरी फाइव बाई सिक्स की वैल्यू आ जाएगी eighty three whole one by three percent. One by eight का जो Percentage में वैल्यू है वह है ट्वेल्व पॉइंट फाइव। इसको मैं अगर थ्री टाइम्स कर दूँ तो मुझे तीन से इंटू करनी पड़ेगी इधर, तो थ्री बाई एट आ जाएगा, और मुझे ट्वेल्व पॉइंट फाइव को भी थ्री से इंटू करनी पड़ेगी तो मेरी जो वैल्यू आ जाएगी थर्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट आ जाएगी। वन बाई एट को अगर मैं फाइव टाइम्स करना चाहूँ तो मुझे वन बाई एट में फाइव की इंटू करनी पड़ेगी और ट्वेल्व पॉइंट फाइव में मुझे फाइव की इंटू करनी पड़ेगी, तो मेरी फाइव बाई एट की जो वैल्यू आएगी सिक्सटी टू पॉइंट फाइव परसेंट। एक और एग्जाम्पल है हमारे पास वन बाई नाइन, जिसकी Percentage में वैल्यू होती है eleven whole one by nine percent. अगर मैं इसको टू टाइम्स करूँ तो मुझे दोनों साइड दो, दो, दो की गुणा करनी पड़ेगी, तो इधर टू की इंटू करके कितना आएगा टू बाई नाइन आएगा, इधर टू की इंटू करके twenty two whole two by nine percent आ जाएगा। अगर मैं वन बाई नाइन को फोर से इंटू करता हूँ तो फोर बाई नाइन आता है और इसकी जो Percentage में वैल्यू हो जाएगी वो क्या आ जाएगी forty four whole four by nine percent. तो ऐसे आप बहुत सारे एक Fraction से दूसरा Fraction निकाल सकते हैं, ये आपको कैलकुलेशन में हेल्प करेंगी। दोस्तों Percentage को Fraction में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो आपको मैं बताने वाला हूँ। देखो Percentage को Fraction में करने के लिए आपको मल्टीप्लाई करना होता है वन बाई हंड्रेड से, है ना। अगर आपका सपोज एक्स परसेंट कोई वैल्यू है एक्स परसेंट, अगर मुझे इसको Fraction में निकालना है तो मुझे एक्स को वन बाई हंड्रेड से इंटू करना पड़ेगा, तो मेरी वैल्यू Fraction में कन्वर्ट हो जाएगी। एक दो तीन एग्जांपल है सामने, जैसे पंद्रह परसेंट है, पंद्रह परसेंट को अगर मैं Fraction में कन्वर्ट करना चाहूँ तो fifteen into one upon hundred, तो इसकी जो वैल्यू आएगी कितनी आएगी, थ्री बाई ट्वेंटी आ जाएगी। ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव परसेंट है, अगर इसको Fraction में कन्वर्ट करना है तो वन अपॉन हंड्रेड से इंटू करनी पड़ेगी, तो कितना आ जाएगा, नाइन बाई फोर्टी आ जाएगा। और sixteen whole two by three percent, इसका मतलब होता है फिफ्टी बाई थ्री। अगर इसको किसमें Fraction में कन्वर्ट करना है तो मैंने वन बाई हंड्रेड से इंटू किया हुआ है, तो इसको कैलकुलेट करके कितना है मेरा वन बाई सिक्स आया। तो आपको Percentage को अगर Fraction में कन्वर्ट करना है तो आपको वन बाई हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। दोस्तों कुछ एग्जाम्पल है हमारे पास जिसमें हमने बड़े बड़े Percentage को इजीली Fraction में कन्वर्ट किया है। आपने देखना जैसे आ, हमारे पास पहला एग्जाम्पल है पाँच सौ सोलह सहित दो बटे तीन परसेंट, तो इसको हमने कन्वर्ट किया है। देखो ब्रेक पहले तो हमने इसको ब्रेक कर दिया, पाँच सौ प्लस सोलह सहित दो बटे तीन परसेंट है ना, तो five hundred plus sixteen whole two by three percent. तो देखो पाँच यहाँ पे फाइव हंड्रेड है, फाइव हंड्रेड को क्या कर सकते हैं हम, फाइव हंड्रेड को अगर मैं Percentage का साइन हटा के मैं अगर अपॉन हंड्रेड करता हूँ तो जीरो से जीरो कट जाता है, इट मीन्स यहाँ पे पाँच आता है। और same sixteen whole two by three percent का मतलब हमने बताया था वन बाई सिक्स होता है, इसको कैलकुलेट करोगे तो कितना आएगा थर्टी वन बाई सिक्स, इसका जो Fraction पार्ट आएगा। अच्छा अगला एग्जाम्पल है हमारे पास eight sixty six whole two by three percent, इसको हमने Fraction में कन्वर्ट किया है, तो हमने क्या किया हुआ है, इसको देखो ब्रेक किया हुआ है eight hundred plus sixty six whole two by three percent, eight hundred को हम एट लिख सकते हैं और sixty six whole two by three percent को हमने टू बाई थ्री लिखा हुआ है, इसको कैलकुलेट किया है तो इसकी जो Fraction वैल्यू आई ट्वेंटी सिक्स बाई थ्री आई। अगला एग्जाम्पल है हमारे पास one ninety one whole two by three percent, तो इसको देखो हमने आ, इसको भी हमने दो पार्ट में ब्रेक किया हुआ है, two hundred minus eight whole one by three percent, यहाँ पे हमने माइनस किया हुआ है दोस्तों, तो टू हंड्रेड को हम टू लिख सकते हैं, eight whole one by three percent को वन बाई ट्वेल्व लिखा जाता है, तो यहाँ से हमारा जो Percentage कैलकुलेट करके आया वो ट्वेंटी थ्री बाई ट्वेल्व आया। तो दोस्तों आपने देखा Percentage में हमने कैसे Percentage को Fraction, डेसिमल और Percentage इन डेसिमल में कैलकुलेट करके कैलकुलेशन को बहुत ईजी बना लिया है। तो उसके कुछ और क्वेश्चन हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। आपको अगर मेरा पढ़ाया हुआ अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।